नमस्कार इंकलाब टीवी चैनल में आपका स्वागत है नमस्कार वैक्सिनेशन अपडेट के लिए हमारे साथ है नमस्कार आज आठ फरवरी 2021 शाम 6 बजे तक के जो प्रावधानिक आंक्रे हैं उसके अनुसार हमने सारे देश में साथ लाग पैतीस हजार शेसो साथ लोगों को कोविट कर्टी का लगाया है और हेल्पकेर वर्कर्स जो वैक्सिनेट हुए हैं उनकी संख्या है चोवन लाग बारा हजा दोसो सत्ता और दो तारीख से हमने फ्रंट लेग फ्रंट लाइन वर्कर्स को भी वैक्सिनेशन शुरू किया है उनकी संख्या है चेलाग तेई सजा तीन सो नबबे to the today's highlight up to six pm is total vaccinations then our 60,35,660 out of which healthcare workers are 5412,270 and the frontline workers other than the healthcare workers which we started on second February 623,390 So with this in last 24 days we have done 6 million, we are the fastest country to reach 6 million vaccination target. USA did it in 26 days and UK in 46 days. 60,000,000,000,000,000 का लक्षे प्राप्त करके 24 दिन में हमने ये अपलब्दी हासिल की है जो सबसे तेज रफ्तार है। USA ने इस लक्षे को प्राप्त करने के लिए 26 दिन और UK में 46 दिन का वक्त लिया। 65 प्रतिशत से अधिक healthcare workers का database लिएक कवर करने वाले 11 राज्ये हैं। 11 states have done more than 65% of healthcare workers coverage and in descending order states are बिहार 77.6 सक्से जादा बिहार 77.6 प्रिपुरा 76.4 चीहतर दशामलद 4 प्रिशत मध्यप्रदेश 76 परसेंट चीहतर प्रिशत उत्राखन 73.6 तीहतर दशामलद 6 प्रिशत उडिशा 70.3 सक्तर दशामलद 3 प्रिशत मिजोरम 69.7 उनत्र दशामलद 7 प्रिशत उत्तर प्रदेश 68.2 परसेंट 68.2 प्रिशत अंडमान 67.6 परसेंट 66.6 प्रिशत हिमाचल 67.4 सरसट दशामलद 4 प्रिशत राजस्थान 67.3 सरसट दशामलद 3 प्रिशत और केरला 65.3 परसेंट और केरला 65.3 प्रिशत इन ग्यारा राज्यों ने अपने हेल्थ केर वर्कर्स का 65 प्रिशत से अधिक लोगों को टीका लगा दिया है पर दिया इलेवन स्टेट्स विच अपर कवरेज अफ लेज दें 40 परसेंट आप टोटल हेल्थ केर वर्कर्स देटाबेस ग्यारा राज्ये ऐसे भी हैं जहां पर कुल हेल्थ केर वर्कर्स की संख्या का 40 प्रिशत से कम उपलब्दी है और वो राज्ये हैं तेली 28.2 आडती श्याव लग्व जम्मु आण कश्मीर 37.3 सैंती श्याव लग्व तीन लद्दाख 36.3 चाती श्याव तीन पंजाब 34.2 चांती श्याव दो दाद्रा यं नगरहवेली 34 चांती श्याव पतिशत तमिलनादु 27.6, 27.6%, मेगालय 24.1, 24.1, नागालेन 21.3, 21.3%, मनिपूर 20.2%, 20.2%, and पुदुचेरी 14.1, पुदुचेरी 14.1%. आज 35 राज्यों में टिका करण 17 आयुजित किये गए, और कुल मिलाके 223,298 लोगों को शाम 6 वजे के प्रावधानिक आंकडों के अनुस्ता टिका लगाया गया है, और जो 10 राज्यों जहां पर सरवादिक टिका करण हुआ, वो इस प्रकार्णवे, मध्यपदेश 20,633, 20,633, उडिशा 19,621, 19,621, गुजरात 19,382, 19,382, West Bengal 14,562, 14,562, चतीजगर 12,395, 12,395, बिहार 12,197, 12,177, जमु एं कश्मीर 11,612, 14,612, जारखन 10,633, जारखन 10,633, ये शाम 6 वजे तक के प्रावधानिक आंकडों। So, the total hospitalization still date are 29, and out of these 29, 19 have been discharged after treatment, one is under treatment, and there has been 9 deaths. In terms of hospitalization against percentage of vaccination, it comes to 0.0005 percent, and there has been one new hospitalization, which is a case of bilateral facial palsy, which is stable at Kerala Institute of Medical Sciences, Thiruvanthupuram, Kerala. आज दिनाग तक कुल अस्पताल में भरती व्रक्टियों की संख्या है 29, जिसमें से 19 को अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है, एक अभी अस्पताल में उपचार रत हैं, और 9 की ब्रत्यू होई है. यह जो अस्पताल में भरती होने का प्रतिशत है, कुल टीका करण के सापेक्षिक अनुपात में, रशाम लग शून्य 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 पांच प्रतिशत है, इसलिए 24 घंटे में एक नया हॉस्पिटलाइजेशन हुआ, केरला इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंसेस में, यह बीलेटरल फेशल पल्सी के साब है, और अभी इस्थिर सिती में है, देट्स रपोटेट सो फार 23, इच चांस 2.0004 पर संट फोटल वेक्षिनेशन, आफ इस 23, देट्स इन हॉस्पिटलाइज नाइन आइन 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 शिरी का कुलम आंधर प्रदेश और पोस्मार्टम डिटेल्स हार अवेटे, आज दिनां तक टिका करण के पश्चाथ 23 म्रत्यू प्रकाश में आई हैं, जो दशामलव शून्य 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 चार पतिशत है, कुल टिका करण का, इन 23 में से 9 की म्रत्यू अस्पताल में ह होई है, और 14 की अस्पताल से बाहर, इसलिए 24 घंटे में एक म्रत्यू की सुचना प्राप्त होई है, जो की 29 वर्षिय महिला श्री का कुलम आंधर प्रदेश का है, और इनकी पोस्मार्टम डिटेल्स अभी तक अपेक्शित हैं, So to summarize, a total of 60,35,660 beneficiaries have been vaccinated till 6 p.m. as per the provisional reports, and no case of serious or severe AFI or death is attributable to vaccination till death. अंत में आज दिन आंक तक शाम 6 वजे तक के जो प्रावधानिक आंकड़े हैं, उसके अनुसार सारे देश में 60,35,360 लोगों को COVID का टिका लगाया गया है, और कोई भी प्रक्राण serious अत्वा severe AI अत्वा म्रत्यू का vaccination के साथ अभी तक जोड़ा नहीं है, धन्यावाद, जहिन, नमस्कार, धन्यावाद सर्थ, थैंक यू फ्रेंज, थैंक यू बेरी मुँद, इंकलाब टीवी चैनल यदि आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए